हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Exam Point में एक नए वीडियो के साथ, एक नए अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR IARI Technician T-1 re exam 2023 के रिजल्ट के बारे में। जितने भी लोगों ने ICAR टेक्नीशियन की 641 पदों की वैकेंसी का एग्ज़ाम दिया हुआ है, उनका जो रिजल्ट है वो आखिर कब तक आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ और आप सभी को बताती हूँ कि जो है फ्रेंड्स, आप सभी के लिए जो है ICAR की तरफ से न्यू अपडेट क्या आई हुई है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप सभी लोग जो है अपने रिजल्ट को लेकर के काफ़ी टाइम से परेशान हैं। लगभग जो है फ्रेंड्स छः से लगभग चार पाँच महीने हो चुके हैं कि आप लोग अपने ICAR टेक्नीशियन री एग्ज़ाम के जो है रिज़ल्ट का वेट कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी को इस वैकेंसी को जो है ICAR टेक्नीशियन की वैकेंसी को आए हुए लगभग फ्रेंड्स दो साल, यानी कि पूरे फ्रेंड्स दो साल कंप्लीट होने वाले हैं और आप सभी की इस वैकेंसी को जो है फ्रेंड्स अभी तक क्लियर नहीं किया गया है कि फाइनली जो है इसका जो है सिलेक्शन होगा भी या अथवा नहीं, या इसके रिज़ल्ट जो है फ्रेंड्स कब तक आएंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके लिए जो है इस वीडियो में जो है बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी है। तो फ्रेंड्स, अब बात करते हैं कि आप सभी का रिज़ल्ट जो है फ्रेंड्स वो आखिर कब तक आएगा और या नहीं आने की उम्मीद है तो कब तक जो है फ्रेंड्स आप सभी का रिज़ल्ट जो है फाइनल आ सकता है। क्या इस बार भी जो है फ्रेंड्स नई वैकेंसी आने वाली है? तो जो है फ्रेंड्स बताते हैं कि आप सभी का रिज़ल्ट जो है फ्रेंड्स वो नवंबर के लास्ट वीक तक, यानी कि फ्रेंड्स 30 नवंबर तक, 29 से जो है फ्रेंड्स 30 नवंबर के बीच में आप सभी के ICAR के रिज़ल्ट जो है फ्रेंड्स जारी कर दिए जाएंगे। वो भी ICAR की ऑफिशियल साइट से जो है फ्रेंड्स आप सभी लोग अपने स्कोर कार्ड को डाउनलोड कर सकेंगे। और फ्रेंड्स, यह भी जानकारी मिली है कि आप सभी के लिए जो है ICAR की तरफ से न्यू वैकेंसी को जो है फ्रेंड्स दिसंबर के सेकेंड वीक में जारी की जाएगी, यानी कि कुछ पदों के लिए फ्रेंड्स ICAR के लिए जो है फ्रेंड्स पुनः जो है वैकेंसी आने वाली है। तो फ्रेंड्स, यह जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।